हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel Jaipur Traders Club में। ओके दोस्तों, हम लोगों की जो सीरीज चल रही है educational series price action. Okay, तो Price Action वाली इस सीरीज में हम लोगों ने प्रीवियस लास्ट दो वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड कर दी हैं। फर्स्ट है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, सेकंड थी ट्रेंड्स। ओके, इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था सपोर्ट क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है मार्केट में। इसमें हमने बताया था कि ट्रेंड्स कौन-कौन से होते हैं मार्केट के, और कौन सा ट्रेंड अप ट्रेंड होता है, कौन सा ट्रेंड डाउन ट्रेंड होता है। ओके, तो इसमें इन दोनों वीडियोस में हम लोगों ने इनके बारे में ब्रीफ डिस्कशन किया हुआ है। अगर आपने ये वीडियोज नहीं देखी है तो मेरे चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट बनाई हुई है Price Action की, basic knowledge of Price Action, तो आप वहाँ से ये वीडियोज़ देख सकते हैं और अपनी जो भी information about the Price Action आप गेन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आज का तो दोस्तों आज का हम लोगों का टॉपिक होने वाला है वो है टूल्स। ओके, टूल्स आज इस टॉपिक में हम डिस्कस करने वाले हैं कि मार्क, लाइव मार्केट में एनालिसिस करते हैं हम प्राइस एक्शंस को। ओके, टेक्निकल एनालिसिस में तो हम लोगों को कौन-कौन से टूल्स जो कॉमनली यूज आते हैं और उनके कैसे यूज करते हैं और उनके क्या-क्या यूज हैं, आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं आज के वीडियो में। ओके दोस्तों, तो वीडियो आज का आपका लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का वीडियो, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ठीक है दोस्तों, विदाउट वेस्टिंग टाइम हम शुरू करते हैं। ओके, बेसिक टूल्स होते हैं, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। ट्रेड लाइन होती है, okay, information line, trend angle, horizontal, horizontal ray, तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टूल्स होते हैं। ये तो ट्रेड लाइन के होते हैं। वहीं अगर आप इसमें देखो ये एनालिसिस के रूप में, जैसे कि गाना स्क्वायर, गाना बॉक्स, पिच फैन, तो इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लिए फिबोनाची रिट्रेसमेंट। ओके, सेकंड होता है आप लोगों का यहाँ से ये tool long position, short position. अगर आपने लॉन्ग किया हो तो लॉन्ग पोजीशन एनालिसिस के लिए, प्रेडिक्शन के लिए, अपने टारगेट और सपोर्ट लगाने के लिए। शॉर्ट पोजीशन अगर आपने शॉर्ट किया तो उस हिसाब से अपने टारगेट और पोजीशन लगाने के लिए हाँ आप प्रिडिक्ट कर सकते हो इस लेवल का स्टॉप लॉस और इस लेवल का टारगेट। ओके, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इसमें बेसिक कॉमन जो यूज आने वाले टूल्स होते हैं वो होते हैं एक तो ये ट्रेड लाइन और इसमें से ये हॉरिजॉन्टल लाइन, बस मेनली ये दो टूल्स यहाँ यूज होते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन और हॉरिजॉन्टल रे। ओके, दूसरा यहाँ से अपन ड्रॉ करते हैं जैसे ब्रुश और राइट एंगल, रेक्टेंगल वाले जो चीज़ें, ये दो ये दो टूल्स यूज होते हैं। ओके, तो हम यूज करते हैं सबसे पहले ट्रेड लाइन को। ट्रेड लाइन को कैसे ड्रॉ करते हैं और कैसे यूज करते हैं, इसका क्या यूज होता है। ओके, ट्रेड लाइन का सिर्फ और सिर्फ एक ही यूज होता है कि मान लो मार्केट का जैसे हाई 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 पॉइंट को आप उनको अगर जैसे मार्केट के हाई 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 पॉइंट है उनको अगर ज्वाइन करते हो तो मार्केट में जो ट्रेड लाइन बनती है वो अप ट्रेंड लाइन बनती है। ओके, और अगर वहीं अगर ट्रेड लाइन में मार्केट जैसे चार्ट में किसी लोअर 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 पॉइंट को ज्वाइन करते हो तो वो भी एक ट्रेड लाइन ज्वाइन करना कहलाता है। जैसे कि आते हैं जैसे ये जैसे निफ्टी बैंक का ये डेली का चार्ट है। ओके, हम इसमें डेली चार्ट फ्रेम पे अगर ये ट्रेड लाइन सेलेक्ट किया हमने यहाँ से, हम इसको यहाँ से ट्रेड लाइन सेलेक्ट करेंगे। अब हम यहाँ से एनालिसिस करते हुए जैसे इसका ये हाई पॉइंट है, ओके, इस हाई पॉइंट को इस हाई से और इस हाई से और इस हाई को ज्वाइन करते हुए हम इस ट्रेड लाइन को आगे खींच देंगे। किन्हीं भी दो या तीन हाई को जैसे यहाँ से हम लोगों ने इनको टच कर दिया और इस हिसाब से प्रेडिक्शन करते हुए हम आगे इसको ड्रॉ करते जाएंगे करते जाएंगे, तो ये देखिए हम लोगों की trade line perfect trade line हो गई। ओके, तो इसी, इससे हमें क्या सीखने को मिला कि हमने ये ट्रेड लाइन ड्रॉ करी, ऐसे ट्रेड लाइन हम ड्रॉ करते हैं। इससे क्या हुआ कि मार्केट, अब हम देखोगे मार्केट ने इस ट्रेड लाइन के यहाँ से गिरना स्टार्ट किया, इसको टच किया, अगेन इस ट्रेड लाइन तक आया मार्केट, फिर फॉल हुआ, दूसरी, दूसरी टाइम भी इस ट्रेड लाइन के पास में आया, यहाँ से फिर अगेन फॉल हुआ। तो यहाँ हमें तीन बार इस ट्रेड लाइन को टच किया। तो अब हमने माना, माना कि आगे ये चार्ट कहीं बना हुआ नहीं है। ओके, तो हम क्या करेंगे कि ये ट्रेड लाइन ड्रॉ कर देंगे हम इस हिसाब से यहाँ से, और माना कि यहाँ आगे का चार्ट सिर्फ इतना ही है, तो हमने ये ट्रेड लाइन ड्रॉ करी। आगे ड्रॉ करते हुए हम इसको इसी एंगल पर आगे ड्रॉ करते जाएंगे और आगे देखिए मार्केट ने फोर्थ टाइम भी इसी ट्रेड लाइन को टच किया। ओके, फिफ्थ टाइम में जाकर के इसने इस ट्रेड लाइन को टच किया, लेकिन इसके आसपास ही क्लोजिंग दी और इसको ब्रेकआउट किया। और ब्रेकआउट करने के बाद में इसने देखिए जब यहाँ से ये ऊपर गया तो इसी ट्रेड लाइन की रेस्पेक्ट करते हुए मार्केट इससे नीचे नहीं आया। और अगर मार्केट जब इसको रेस्पेक्ट करता है तो एक यहाँ से अच्छी खासी वन उसी डायरेक्शन में मूव देखने को मिलती है। तो दोस्तों ट्रेड लाइन क्या होती है? ट्रेड लाइन सिर्फ यही होती है, आप हायर हायर या लोअर लोअर जितने भी पॉइंट होते हैं आप उनको एक साथ ज्वाइन करते जाइए और लाइन खींचते जाइए, वही एक ट्रेड लाइन होती है। ट्रेड लाइन अगर अपन हाई हाई को ज्वाइन करते हैं तो वो एक रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट करती है, और अगर लोअर पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो वो एक सपोर्ट के जैसे एक्ट करती है। जैसे मान लो हमने ये ट्रेड लाइन नीचे से ड्रॉ करी, ओके, नीचे के पॉइंट्स को मिला मिला करके ज्वाइन करी है, ड्रॉ कर दिए यहाँ से हम लोगों ने। ओके, जैसे ये ट्रेड लाइन ड्रॉ करी तो ये ट्रेड लाइन ड्रॉ करी तो मार्केट का क्या हुआ, जैसे यहाँ से ये अप गया, अगेन इस ट्रेड लाइन को रेस्पेक्ट किया, यहाँ से अप गया, यहाँ से अगेन इस ट्रेड लाइन को टच किया। अब उस हिसाब से अपने इस ट्रेड लाइन को यहाँ से तीन पॉइंट ज्वाइन करके आगे ड्रॉ कर दी। तो हम क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि मार्केट इस ट्रेड लाइन के नीचे आने की प्रोबेबिलिटी कम होती है, आएगा तो सिर्फ इसको टच करके यहाँ से बाउंस बैक करने की प्रोबेबिलिटी हाई होती है। ओके, तो इसी हिसाब से देखिए मार्केट यहाँ आया, अगेन इस ट्रेड लाइन के आसपास में आया, अप मूव दिखाया, फिर उस हिसाब से इस ट्रेड लाइन को यहाँ टच किया, इसको ब्रेक करने की कोशिश करी लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया, सस्टेन नहीं हुआ, अगेन अप गया, फिर अगेन इसको टच किया, फिर यहाँ से अगेन अप गया और अप वाली ट्रेड लाइन के बीच में सस्टेन करते हुए इसको ब्रेकआउट दे दिया दोस्तों। तो सिंपल ट्रेड लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ। ओके, ये तो ये आते हैं हम सिंगल मिनट के चार्ट पर। ओके, हमने तो आवरली चार्ट पर या डेली चार्ट पर ड्रॉ कर ली है। ये हम लोगों का ओके, जैसे मैंने ये ट्रेड लाइन ड्रॉ की हुई है, कल के चार्ट का एनालिसिस कर लेते हैं हम लोग सिंगल मिनट पे या पाँच मिनट पर। ओके, अब ये देखिए हम इसको पाँच मिनट पे एनालिसिस करते हैं, जो प्रीवियस डे का चार्ट था। ओके, ये तो आज का भी चार्ट चल रहा है, हम प्रीवियस डे का चार्ट देखते हैं ये वाला। अब इसमें हमें ट्रेड लाइन ड्रॉ करनी है। माना कि मार्केट इससे पहले, इस लेवल से पहले मार्केट कहाँ था, हम वो ड्रॉ करते हैं। जैसे माना हमने इसके हाई को यहाँ से ड्रॉ कर लिया, ये बॉडी टू बॉडी, आप इसमें बॉडी टू बॉडी भी ट्रेड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और विक टू विक भी ड्रॉ कर सकते हैं। विक क्या होती है, ये ट्रेड लाइन ड्रॉ करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ एक बार। विक तो दोस्तों हम जानते हैं विक क्या होता है और कैंडल में बॉडी क्या होती है। ओके, जैसे कि ये कैंडल बनी हुई है, ओके, तो इन कैंडल्स में ये जो पोर्शन बना होता है, ये नीचे वाली जो लाइन बनी होती है ये कहलाती है विक, ये ऊपर वाली विक। ओके, तो इस हिसाब से ये विक होती है। और जो ये डार्क पार्ट, डार्क पार्ट जो होता है रेड ग्रीन, ये होती है कैंडल, इसको बोलते हैं कैंडल की बॉडी। और इस कैंडल का जो लाइन वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं विक, कैंडल की विक। ओके दोस्तों, तो विक टू विक आपका ट्रेड लाइन आप कैसे भी ड्रॉ कर सकते हो, विक टू विक ड्रॉ कर सकते हो या बॉडी टू बॉडी ड्रॉ कर सकते हो। चलो हम इसको जैसे कि अभी यहाँ विक टू विक ड्रॉ कर देते हैं। ये विक लिया यहाँ का और ये यहाँ की ट्रेड लाइन के विक टू विक हमने यहाँ से ज्वाइन किया, यहाँ से ज्वाइन किया। हमने कैसे ज्वाइन किया इसको, हमने माना कि यहाँ से ये लाइन मार्केट यहाँ तक आया, इस लाइन तक, और इस लाइन के हिसाब से यानी कि यहाँ की इन लाइनों को इन लाइनों को हमने ज्वाइन कर दिया है और ज्वाइन करते करते हमने इसको आगे बढ़ा दिया है। ओके, तो हमने क्या देखा यहाँ, मैंने देखा कि मार्केट ने यहाँ से फॉल होना शुरू किया, इस ट्रेड लाइन को यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, अगर इसको टच करते टच करते इसके नीचे ही सस्टेन कर रहा है, इसको ब्रेक नहीं कर रहा है, तो मेरी यहाँ प्रोबेबिलिटी क्या होती है, अगर ऐसी कोई ट्रेड लाइन बन रही है ऊपर से नीचे की साइड में, तो प्रोबेबिलिटी ये होती है अगर उसको जहां भी ब्रेक करेगा तो मार्केट उसके ऊपर ही, अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो वहां से बुलिश मार्केट होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी ज्यादा होती है दोस्तों। तो अब ये देखिए यहाँ से इसने इसको ब्रेक किया। अब मैंने इस ट्रेड लाइन को यहाँ से ब्रेक होने के बाद में इस ट्रेड लाइन को यहाँ तक क्यों इंक्रीज किया, पॉइंट ये है। ओके, इसको यहाँ तक इंक्रीज करने का रीजन ये है दोस्तों कि जब यहाँ से ब्रेकआउट करेगा तो मैं वेट करूंगा, अगर इस ट्रेड लाइन को ही सस्टेन करता है तो, जैसे यहाँ से ब्रेक करने के बाद में ये देखिए इसने इस ट्रेड लाइन को टच किया लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर ही दी, अगेन इसके ऊपर सस्टेन रहा, इसको टच किया, फिर इसके ऊपर रहा, अगेन इसी को नीचे आने की कोशिश की लेकिन इस ट्रेड लाइन को इसने नीचे की साइड में ब्रेक नहीं किया, बार बार क्लोजिंग इसने इस ट्रेड लाइन के ऊपर ही दी है। तो यहाँ से हमें कंफर्मेशन हो गया कि मार्केट अब यहाँ से बुलिश रहने वाला है इस ट्रेड लाइन के बाद से। ओके, तो ये ट्रेड लाइन का यूज भी हो गया। तो यहाँ से देखिए इस ट्रेड लाइन के ऊपर जैसे यहाँ से ब्रेकआउट किया, यहाँ से मार्केट यहाँ ऊपर जाने के बाद में जैसे ही इस ट्रेड लाइन को टच करने आता है दोस्तों, तो उसको बोलते हैं रिटेस्ट करना। मार्केट इस ट्रेड लाइन को रिटेस्ट करने आया है। ओके, टेक्निकली में इसको रिटेस्ट करना बोलते हैं और लास्ट किस भी बोलते हैं। ओके, तो यहाँ से इसने टेस्ट किया, इसके ऊपर सस्टेन रहा। तो ये देखिए कल मार्केट ने यहाँ से एक अच्छा खासा अपमूव देखने को मिला और उसके बाद में जो फॉल हुआ वो एक प्रॉफिट बुकिंग है, वो बात की बात है। लेकिन यहाँ जो हमने ये यहाँ जो प्रैक्टिकल एनालिसिस किया था चार्ट का, ओके, प्राइस एक्शन के तौर पर, तो यहाँ से हमें जो हमने प्रेडिक्ट किया कि हाँ यहाँ ब्रेकआउट के बाद मार्केट अपमूव दिखा सकता है और यहाँ से अपमूव दिखाया। तो ट्रेड लाइन ड्रॉ करना, ट्रेड लाइन का एडवांटेज क्या है ये मैंने आपको बताया। ओके, अगर आप ये तो चलो अपर साइड में ट्रेड लाइन हो गई, अगर हम मान लो ट्रेड लाइन ड्रॉ कर रहे होते नीचे के यानी कि बॉटम साइड से, ओके, जैसे मैं ये सारा रिमूव कर देता हूँ।
यहाँ इस टूल में गए, इस टूल में जाने के बाद हमने ट्रेड लाइन सेलेक्ट करी। ओके, ट्रेड लाइन सेलेक्ट करने के बाद में जैसे कि मुझे लगता है कि या तो मैं यहाँ से ड्रॉ कर दूँ इस बॉडी से, इस बॉडी से ड्रॉ करेंगे तो एक डीप एंगल बन जाएगा स्टीप वाला। ओके, तो यहाँ से इसको ड्रॉ करते हुए हमने ड्रॉ किया तो ये देखिए एक ट्रेड लाइन ये बनी। और इसको हम थोड़ा मॉडिफाई करके बना सकते हैं, जैसे मान लो कि यहाँ से सपोर्ट लेते हैं तो यहाँ से थोड़ा क्या होगा कि ये आप कैसे भी ड्रॉ कर सकते हो, पर ड्रॉ करने में सिर्फ एक लॉजिक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने रैंडमली ड्रॉ कर दिया, विदाउट लॉजिक कुछ भी नहीं है दोस्तों, ठीक है ना। हमने इसको यहीं से ड्रॉ किया, चलो मान लिया। ओके, तो ये बॉडी टू बॉडी, ये बॉडी टू बॉडी हम लोगों ने इसको ड्रॉ कर दिया दोस्तों यहाँ से। ओके, जैसे हमने ट्रेड लाइन ड्रॉ करी, यहाँ से ड्रॉ करी हम लोगों ने इस जगह से, यहाँ टच किया इसने इस ट्रेड लाइन को, लेकिन इसके ऊपर सस्टेन हुआ। अब लेकिन ये ट्रेड लाइन मैंने ड्रॉ क्यों करी है कि ये ट्रेड लाइन मैंने नीचे से ड्रॉ करी है और एंगल कैसा बन रहा है, एंगल इस टाइप का बन रहा है इसमें, ठीक है ना। अगर इस टाइप का एंगल बन रहा है और ट्रेड लाइन मार्केट इसके ऊपर यूं सस्टेन कर रहा है तो प्रोबेबिलिटी होती है इसको नीचे की साइड ब्रेक करने की, हाई प्रोबेबिलिटी ये होती है। तो देखिए मैंने यहाँ इसको ड्रॉ किया हुआ था, ओके, और अब इस ट्रेड लाइन को मैं जैसे यहाँ आगे बढ़ा देता हूँ, जैसे हम लोगों ने इसको यहाँ से आगे बढ़ा दिया है, तो जैसे ही ये ट्रेड लाइन ब्रेक हुई, ये देखिए यहाँ से, यहाँ से हमें ब्रेकआउट मिला, ब्रेक हुई, तो हमने यहाँ क्या किया, मैंने क्या बताया हुआ है कि मार्केट जब भी नीचे की साइड में या ऊपर की साइड में ट्रेड लाइन को ब्रेक करता है तो हमें वेट करना चाहिए कि उसको रिटेस्ट का। तो यहाँ इसको रिटेस्ट करने के लिए आया इस लेवल के आसपास। ओके, तो ये देखिए तो ब्रेकआउट मिला, यहाँ कंसोलिडेट हुआ मार्केट कुछ देर के लिए और यहाँ से एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिला था। तो दोस्तों ट्रेड लाइन की सिर्फ यही इंपॉर्टेंस होती है कि मार्केट के सपोर्ट यहाँ से, जैसे अपन कह सकते हैं टेक्निकली, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, यहाँ सपोर्ट लिया, अगेन यहाँ सपोर्ट लिया, फिर उसको यहाँ से ब्रेक कर दिया। ओके, तो अगर नीचे की साइड से अपन ड्रॉ करते हैं, यानी किसी भी चार्ट का लोअर लोअर ड्रॉ करते हैं, तो उससे हमें सपोर्ट देखने को मिलता है। ओके, वहीं यहाँ पर प्रीवियस में अपन ने जैसे कि यहाँ से इसको ऐसे ड्रॉ किया हुआ था, सॉरी, जैसे अपन ने यहाँ इसको ऊपर की साइड से ड्रॉ किया था तो वो रेजिस्टेंस के जैसे काम कर रही थी ये वाली ट्रेड लाइन, ठीक है ना। ये ये रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर रही थी ये वाली ट्रेड लाइन, यानी कि मार्केट को यहाँ से ऊपर जाने से रोक रही थी या नीचे आने से रोक रही थी। लेकिन जैसे ही इसने यहाँ इसको ब्रेक किया ऊपर की साइड में, ये देखिए एक ही दिन के चार्ट में हमें दोनों चीज देखने को मिली हुई है। यहाँ जब इसने इस ट्रेड लाइन को पहले नीचे ब्रेक किया तो मार्केट फॉल हुआ, तब इसने ऊपर की ऊपर की अपन ने ऊपर ऊपर वाली ट्रेड लाइन को यानी कि कैंडल्स को ज्वाइन किया तो यहाँ इसने ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद देखिए इसने इसको अप साइड में मूव देखने को मिला था। तो सिंपल ट्रेडर्स ट्रेड लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं। दूसरा आता है इसमें टूल्स हॉरिजेंटल। हॉरिजेंटल लाइन क्या होती है? हॉरिजेंटल लाइन सिर्फ और सिर्फ आपको इसलिए यूज होती है कि आप मार्केट का सपोर्ट और रेजिस्टेंस पहचान सकें। जैसे मान लो हमने इसको ड्रॉ किया यहाँ पंद्रह मिनट के चार्ट पर, ओके, आप मार्केट का रेजिस्टेंस और जो सपोर्ट लेवल है वो सिर्फ और सिर्फ बड़े चार्ट फ्रेम पर ही आप ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे कि हमने ये हॉरिजेंटल लाइन सेलेक्ट कर ली, तो इससे क्या होगा कि हमने इसको जूम जूम इन किया, जैसे मान लो ये एक जैसे कि ये ये लोअर लेवल, इस लोअर लेवल को हमने जैसे कि यहाँ वाली लाइन को सेलेक्ट कर दिया और इसको डार्क कर दिया कि हमने ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करी। ओके, तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि यहाँ से अगर हम देखें प्रीवियस, तो इस लाइन के नीचे जैसे ही मार्केट यहाँ से आ रहा है, इस लाइन को टच कर रहा है, अगेन डाउन हो रहा है, फिर अपसाइड आने की कोशिश कर रहा है इस लेवल पे आसपास। यानी इस लाइन का मतलब है कि हम एक लाइन ड्रॉ नहीं करके हम यहाँ ये ड्रॉ कर देते हैं, जैसे कि ये एंगल, तो ये एंगल भी ड्रॉ, ये रेक्टेंगल भी ड्रॉ कर सकते हैं या फिर हम ये लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो एक तरह से ये जोन हो गया। ओके, तो इस जोन में क्या होता है कि मार्केट इस जोन तक आ रहा है लेकिन फॉल हो रहा है। जैसे इस जोन को इसने ब्रेक किया तो यहाँ क्या हो रहा है कि ये वाली लाइन, ये वाली लाइन इस जगह रेजिस्टेंस का एक्ट कर रही है, यानी कि इसको ऊपर नहीं जाने दे रही, ऊपर जाने से रोक रही है मार्केट, तो ये रेजिस्टेंस कर रही है। ओके, उसके बाद में ट्रेड लाइन ने जैसे इसको अप साइड में ब्रेक किया तो यहाँ नीचे आया, लेकिन उसी ट्रेड लाइन है जो हमने हॉरिजॉन्टल ड्रॉ की है, यानी कि प्रीवियस, आप आप इसको लास्ट तक देख सकते हो इसने कहाँ कहाँ इस ट्रेड लाइन की रेस्पेक्ट हुई है। ओके, तो हम पीछे जाकर के इसको देख सकते हैं, लेकिन अभी हम लोग समझ रहे हैं कि हाँ हम इसको कैसे ड्रॉ करते हैं, इसका क्या यूज होता है, सिर्फ इतना ही। तो आज के लिए हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे, बाकी और ब्रीफ डिस्कशन आगे की वीडियो में कर लेंगे। तो ये देखिए इसने इसमें यहाँ को नीचे की साइड में इसने इसको ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन सस्टेन नहीं हुआ और इसके ऊपर अगेन अप मूव दिखाया। अगेन इसने इस ट्रेड लाइन को यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइन को टच किया, तो अब ये क्या हो रहा है कि यहाँ जो पहले रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर रही थी ये वाला जोन, अब यहाँ पर ये एक सपोर्ट के जैसे एक्ट कर रहा है, अगेन सपोर्ट, अगेन सपोर्ट, तो अब ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो गया मार्केट के लिए। ओके, तो यहाँ से इसको ब्रेक करना, यानी यहाँ इसको अगर ब्रेक करना है तो मार्केट को बहुत पावरफुल ताकत के साथ में, यानी कहते हैं ना पावर के साथ में इसको ब्रेक करना होगा। ओके, तो ये तो हो गई हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करना। हॉरिजॉन्टल लाइन से हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस एनालिसिस या प्रिडिक्ट कर सकते हैं मार्केट का कि हाँ क्या सपोर्ट है, क्या रेजिस्टेंस हो सकता है लाइव मार्केट का अभी। ठीक है दोस्तों, तो अभी इसमें जैसे कि ये ब्रश तो आप यूज़ करना जान ही गए होगे कि हाँ मैं यहाँ जो ड्रॉ करना होता है तो पेंसिल के हिसाब से तो ये होती है। दूसरा होता है इसमें रेक्टेंगल। रेक्टेंगल मैंने आपको बता ही दिया अभी कि यहाँ रेक्टेंगल को कैसे यूज़ करते हैं। जैसे मान लो अभी हम लोग यहाँ हैं, यहाँ हम ये रेक्टेंगल ड्रॉ कर देते हैं, तो ये एक तरह से इसका मेजर सपोर्ट लेवल हो चुका है मार्केट का। ठीक है, तो अगर मार्केट इस लेवल तक आएगा तो हो सकता है यहाँ से हमें अगेन अप मूव देखने को मिल सकती है। तो हम एनालिसिस कर सकते हैं कि हाँ यार मार्केट अगर इस इस जोन तक आता है तो हम यहाँ से बाइंग साइड का देख सकते हैं और हम यहाँ से आराम से इंट्राडे के लिए सौ डेढ़ सौ पॉइंट आराम से प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। जैसे मार्केट इस लेवल पर आता है दोस्तों, होता यही है कि अब यहाँ से मार्केट ने अप मूव दिखाया तो यहाँ अगर इस सपोर्ट पर वापस आएगा तो इसको थोड़ा ब्रेक करने की कोशिश करेगा और यहाँ से एक हल्का सा अप मूव दिखाएगा, थोड़ा रिट्रेसमेंट करेगा। जैसे सपोर्ट पर आएगा थोड़ा रिट्रेसमेंट दिखाएगा और उसके बाद में पावर के साथ में इसको ब्रेक कर सकता है अगर इसको नीचे जाना होगा तो। लेकिन नीचे जाने से पहले यहाँ थोड़ा इसको प्रॉब्लम फेस होगी, क्योंकि यहाँ बायर्स बैठे होंगे जो यहाँ से मार्केट में ऊपर ले जाने की कोशिश करेंगे। तो हम लोगों ने यहाँ सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करना सीख लिया, ट्रेड लाइन ड्रॉ करना सीख लिया। टूल्स में अगला टॉपिक है हम लोगों का, जैसे कि हम लेते हैं इसमें फिबोनाची। जनरली मेरे पास मैसेज भी आते हैं कि सर आप फिबोनाची कैसे यूज करते हो, तो फिबोनाची को यूज करने का तरीका क्या है, यहाँ से हम ये फिब रिट्रेसमेंट वाला जो ये टॉप ये है इसको हम सेलेक्ट करते हैं। अब जैसे मान लो, अब मान लो हम लोगों ने यहाँ रिमूव ऑल ड्राइंग, ठीक है ना, यहाँ से बॉटम टू हाई ये फिबोनाची लगा करके देखा, यहाँ के बॉटम से यहाँ के हाई का, तो हमें क्या देखने को मिल रहा है। अभी हम लोगों ने यहाँ जो सपोर्ट ड्रॉ किया था, ये देखिए, ये जो हम लोगों ने यहाँ सपोर्ट ड्रॉ किया था, तो उसकी कंफर्मेशन के लिए कि हाँ यार हम लोगों ने सही ड्रॉ किया है, तो हम लोगों ने यहाँ से देखिए बॉटम टू हाई फिबोनाची लगा देगा, जो इसका करंट एक रैली किया मार्केट ने, ओके, तो करंट रैली के हिसाब से हम लोगों ने यहाँ फिबोनाची लगा करके देखा, तो ये देखिए मार्केट ने यहाँ से 23, ये 23.6% का रिट्रेसमेंट है, तो मार्केट यहाँ से अपमूव जा सकता है और इस लेवल तक का यहाँ एक सपोर्ट ले सकता है दोस्तों। तो ये 23.6% का सपोर्ट ले सकता है यहाँ से। तो हमने अभी जो ड्रॉ किया था इससे हमें सेकंड कंफर्मेशन मिल गई कि हाँ यार यहाँ तक मार्केट आएगा, तो यहाँ से इसको एक अप बायर जो है यहाँ से इस लेवल से ऊपर की साइड ले जाने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये सपोर्ट हमारा परफेक्ट है, तो जैसे ही यहाँ आएगा हम यहाँ से बाई करने का ट्राई करेंगे। दूसरा, मान लो फिबोनाची, अब जैसे काफी लोग बोलते हैं सर आप फिबोनाची कहाँ से लगाते हो, कैसे लगाते हो, वो भी हमें बताइए। तो आप कहीं से भी लगा सकते हो दोस्तों, हम हम फिबोनाची यहाँ से भी लगा सकते हैं। तो उस हिसाब से हम लोगों का जो ये लेवल है, अभी देखिए, तो ये जो लेवल है वो कितना बैठ रहा है, ये देखिए ये 38.2% बैठ रहा है अभी ये लेवल। अभी ये लेवल जो है हम लोगों का 38.2% का लेवल बैठ रहा है, यानी कि इस लेवल के आसपास आ सकता है मार्केट और यहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल सकता है मार्केट को, ठीक है ना। तो फिबोनाची आप कैसे भी ड्रॉ कर सकते हो, बस लॉजिक होना चाहिए। ट्रेड लाइन आप कैसे भी ड्रॉ कर सकते हो, उसमें भी लॉजिक होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने विक टू विक ट्राई किया, आप wick to wick body to body कैसे भी ड्रॉ करिए, बस आपके जो भी ट्रेड लाइन है या जो भी आपका एनालिसिस है उसमें लॉजिक होना चाहिए दोस्तों। जिस तरह से अभी मेरा लॉजिक है, अभी हम इसको देखते हैं कि जिस तरह से मैंने ये सपोर्ट बनाया हुआ है, ओके, ये हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करके ये सपोर्ट बनाया हुआ है, तो मार्केट इस जोन में और स्ट्रेट लाइन के आसपास आएगा तो मैं यहाँ से बाइंग के लिए देख सकता हूँ और उस हिसाब से अपना यहाँ इंट्राडे का प्रॉफिट बुक कर सकता हूँ। तो यहाँ से मैंने क्या एक्सपेक्ट किया है कि मार्केट इस लेवल तक आ सकता है और यहाँ से एक रिजेक्शन फेस करने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ से बार बार आ रहा है मार्केट इस लेवल पर, जब भी मार्केट आ रहा है यहाँ तो बार बार मार्केट को यहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आज दूसरा टूल्स जैसे कि ये है long position short position, okay, तो इसका इसका क्या यूज है, जैसे मान लो हम लोगों ने मार्केट को, जैसे मार्केट में हम लोगों की एंट्री यहाँ कहीं है, ओके, चौंतीस आठ सौ इकहत्तर पर हम लोगों ने यहाँ इसको बाई किया। बाई क्या देख के किया था वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मान लो मान लो कि हम लोगों ने यहाँ से ये ये हम लोगों का यहाँ से ये ब्रेकआउट था, ठीक है ना। ब्रेकआउट के बाद में मार्केट यहाँ कहीं आया और आने के बाद में हमें यहाँ जैसे मान लो ब्रेकआउट हुआ और हम लोगों ने लास्ट किस पर, यानी कि इस लेवल के आसपास हम लोगों ने इसको, हमने वेट किया रिट्रेसमेंट का, रिट्रेसमेंट के हिसाब से हम लोगों ने इसको यहाँ से बाई कर दिया। मान लो हमने इसको बाई किया है इस लेवल से, ठीक है ना, इस लेवल से बाई किया तो हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ जाएंगे, अगर बाई किया है तो फिर लॉन्ग पोजीशन पर क्लिक करेंगे, जहाँ से बाई किया है हम उस लेवल पर इसको डाल देंगे, ठीक है ना। हमने जैसे इसको बाई किया था यहाँ डाल दिया। अब उस हिसाब से क्या होता है कि अब आप देख लो कि प्रीवियस में हाई यहाँ लगाए तो आप चाहते हो कि आपका टारगेट इस लेवल का लगाएं या इस लेवल का लगाएं, ठीक है ना। तो आप इसको यहाँ से नीचे तक ड्रॉ कर लीजिए, जैसे हम मानते हैं इस लेवल का टारगेट लगाते हैं जो बैठ रहा है एट्टी पॉइंट का, क्योंकि अब मैंने ये क्यों ड्रॉ किया है, अपना टारगेट यहाँ क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि जिस तरह से ये देखिए ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, हो सकता है मार्केट इस लेवल तक आए लेकिन उससे पहले कहीं रेजिस्टेंस जो बैठ रहा है वो इस लेवल का बैठ रहा है, ठीक है ना, ये वाला जोन का। तो हो सकता है मार्केट इस लेवल पर ही आकर के और वापस नीचे की साइड आ जाए। तो मैं सिर्फ और सिर्फ उसी हिसाब से यहाँ जो विक बनी हुई है, कैंडल की क्लोजिंग दिखी हुई है, यहाँ से देखिए ये एक सपोर्ट लेवल था तो अभी रेजिस्टेंस के जैसे एक्ट कर सकता है। तो इस ऐसा सोच करके मैं अपना टारगेट यहाँ तक का ही प्लान कर रहा हूँ। तो मैं इसमें लगा लूंगा कि या जैसे मान लो कि मैंने इस लेवल तक अपना टारगेट लगाया तो यहाँ मुझे दिख रहा है 81 पॉइंट, और अपना स्टॉप लॉस कितना रखूंगा मैं, स्टॉप लॉस रखूंगा जैसे मान लो कि मैं इस लेवल का स्टॉप लॉस यानी 80 पॉइंट का टारगेट ले रहा हूँ तो 80 पॉइंट के हिसाब से अपना स्टॉप लॉस लगा दूंगा मैं। तो यहाँ से मुझे प्रिडिक्शन हो जाता है कि हाँ यार, हाँ ठीक है यार, हम लोग इतना टारगेट इतना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, और उस हिसाब से यहाँ अपन प्रिडिक्शन के हिसाब से चलता रहता है। तो यहाँ हमें पता चल गया कि अगर अपना टारगेट हिट होगा तो ये ये ग्रीन वाला पोर्शन थोड़ा डार्क हो जाएगा, अगर अपना स्टॉप लॉस हिट होगा, जैसे कि हम मान लो कि हम लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ तो ये, ये जो रेड वाला पोर्शन है ये डार्क हो जाएगा। तो सिर्फ इसमें यही होता है कि अपने स्टॉप लॉस और टारगेट को आप लगा दो। अभी मार्केट में करंटली हमें क्या प्रॉफिट चल रहा है वो आप यहाँ चार्ट में देख सकते हो और चार्ट को भी कंटिन्यू रीड कर सकते हो, ठीक है ना। और अगर मान लो शॉर्ट किया है तो शॉर्ट के हिसाब से आप यहाँ शॉर्ट पर क्लिक कर दो तो इसमें क्या हो जाएगा कि आपका जो टारगेट है प्रॉफिट वाला ग्रीन पार्ट नीचे हो जाएगा और रेड वाला पार्ट ऊपर हो जाएगा। जैसे मान लो हम लोगों ने यहाँ इसको इस लेवल पर शॉर्ट किया होता कहीं, ठीक है ना, और हमने सौ पॉइंट का टारगेट लगाया होता इसमें, तो सौ पॉइंट का टारगेट हम लोगों को इस लेवल पर मिल जाता कहीं। तो सेम, तो ये सिर्फ सिंपल यूज है। तो इसमें मेन यूज जो होता है वो होता है ट्रेड लाइन का, हॉरिजॉन्टल लाइन का और इस रेक्टेंगल और इस ब्रुश का। तो दोस्तों सिंपल यूज है टूल्स में, हम ये तीन टूल्स यूज करके ही अपनी प्राइस एक्शन के ट्रेड को एग्जीक्यूट करा सकते हैं सिंपल एनालिसिस करते हुए। ओके, तो बेसिक है दोस्तों, ये मैंने बताया। अभी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये देखिए सपोर्ट के आसपास आ सकता है मार्केट और यहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल सकता है। तो अभी मैं ये लाइव, अभी आप लोगों के सामने लाइव चल रहा है मार्केट, ये देखिए, तो हम ये फिबोनाची हटा देते हैं जिससे आपको थोड़ा विजन सही रहे। तो ये देखिए अभी आज की कैंडल है ट्वेंटी, ये देखिए डेट है ट्वेंटी, आज की डेट है नाइन थर्टी सेवन हो रहा है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे हो रहा है। आज की ये कैंडल है पंद्रह मिनट की। तो इस वाली कैंडल ने देखिए हमने जो यहाँ सपोर्ट ड्रॉ किया था इसके जस्ट पास में आकर के बाउंस बैक किया है। ओके, तो ये देखिए यहाँ से इस लेवल पर चौंतीस सात सौ अस्सी आने के बाद में नौ सौ पे वापस बाउंस बैक कर गया। तो हमने हमने जो यहाँ एनालिसिस किया था कि इस मार्केट के आसपास आएगा, हमने प्रेडिक्ट किया कि यहाँ आएगा तो हम बाइंग के लिए देखेंगे, यहाँ से एक रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकता है। तो सेम वैसा ही किया है अभी मार्केट ने। हम आते हैं इसको जैसे पाँच मिनट पे ड्रॉ करके देख लेते हैं तो हमें ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये देखिए इसने रिसेंटली इस लेवल को टच किया है जो हमने ड्रॉ किया है कि हाँ ये एक सपोर्ट जोन हो सकता है, यहाँ पे जैसे आएगा मार्केट अपमूव देखने को मिल सकता है। तो वैसा ही मार्केट ने अभी मैं आप लोगों के सामने लाइव बता दिया हूँ कि मार्केट ने ऐसा किया है, ये देख लीजिए।
तो सिंपल दोस्तों, ये चीज़ों का यूज़ करके हम सिर्फ अपने सपोर्ट, रेजिस्टेंस और ट्रेड लाइन और एंगल डिफाइन कर सकते हैं और उसी हिसाब से हम लोग अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट करा सकते हैं दोस्तों। तो अभी देख लीजिए अभी क्या हुआ, ये लाइव है, इस वाले कैंडल का देख लीजिए, अपने जो सपोर्ट ड्रॉ किया था अभी तक यहाँ आया नहीं था, इससे पहले जैसे अपने ड्रॉ किया उसके बाद में आया हुआ और यहीं से टच करके मार्केट ऊपर की साइड वापस मूव कर चुका है दोस्तों। तो दोस्तों सिंपल आज मैंने आप लोगों को टूल समझाने की कोशिश करी है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों के टूल्स का यूज़ करना और इनके क्या-क्या एडवांटेज हैं वो आपको समझ में आया होगा और आप भी इनको यूज़ करके एक प्राइस एक्शन बेस्ड ट्रेडिंग करने की कोशिश करोगे, मैं ऐसी आशा रखता हूँ। ओके दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। थैंक यू दोस्तों।